नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। उन्हेल चौपाटी पर भीषण सड़क हादसा, कार और जीप की भयंकर टक्कर से एक की मौत। नागदा तहसील में उन्हेल चौपाटी पर कार और जीप की भिड़ंत, पुलिस मौके पर पहुँची। गाड़ी में फंसे लोगों को निकालने की तैयारी, अल्टो कार में फंसे युवक को कार को काटकर बाहर निकाला गया। बताया जा रहा है कार चालक ने बहुत शराब पी रखी थी, नशे में था। कार चालक के शरीर पर कोई भी कपड़े पहने हुए नहीं था। जीप उन्हेल की बताई जा रही है, उसमें से दो लोग घायल हैं। महीदपुर राघव जी के डोंगला गांव की गाड़ी होने की जानकारी लग रही है। कार चालक की मौत, उन्हेल चौपाटी पर भीषण सड़क हादसा, दो घायल, एक की मौत। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। जतारा से हमारे संवाददाता नीरेंद्र चौबे की रिपोर्ट। जनपद के बैंक खाते में फंड ट्रांसफर में गड़बड़ी, लाखों रुपए की गलत तरीके से फंड हुआ ट्रांसफर। जतारा जनपद पंचायत जतारा के बैंक खाते से लाखों रुपए की फंड ट्रांसफर गड़बड़ी का मामला सामने आया है। मामला उजागर होने के बाद अधिकारी मामले के साक्षी हटाने के में जुट गए। वहीं मामले की जांच के बाद जांच के बाद दोषियों पर कड़ी कार्रवाई हो सकती है। जतारा जनपद पंचायत सीईओ के एकल बैंक अकाउंट से अलग-अलग तरीके से फंड ट्रांसफर किए गए हैं, जिसमें से गलत तरीके से फंड ट्रांसफर करने का मामला उजागर हुआ है। पिछले वर्ष से अभी तक गड़बड़ी सामने आई है। जानकारी के अनुसार 19 में 11 लाख रुपए की ट्रांसफर गलत तरीके से हुई तथा जनवरी 2018 में 18 लाख और सितंबर 20 में 30 लाख रुपए के ट्रांसफर गड़बड़ी का गड़बड़ी का मामला सामने आया है। जिस छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। जिले में आए दिन लाखों रुपए का खुलेआम जुआ सट्टा चल रहा है, लेकिन पुलिस प्रशासन अपराधियों पर नकेल कसने में नाकाम साबित हो रही है। हाल ही में नौगांव थाना प्रभारी ने आईपीएल मैच के छह सटोरिये को पकड़ लिया गया है, जिनमें से पुलिस ने पांच मोबाइल सहित एक हजार दो सौ रुपए जब्त किए हैं। आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट।